Hello friends, question and answer solution के सीरीज़ में हम आगे बढ़ते हैं। और जैसा कि आप सबको पता है दो हज़ार उन्नीस, अठारह, सत्रह और सोलह के पेपर हम लोगों ने सॉल्व कर लिए थे और उसका डिटेल एनालिसिस हम लोगों ने इस चैनल पे देखा था। उसी तरीके से ये दो हज़ार पंद्रह का एलएलबी का पेपर सॉल्यूशन है, एंट्रेंस जो हुआ था उसका। और सॉल्यूशन ही नहीं, हम लोग पूरा डिटेल सॉल्यूशन देखेंगे ताकि आपकी नॉलेज जो है वो बढ़े भी और आप क्वेश्चन जो रिपीट होता है उसे भी देख पाएँ। क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा रिपीट हो रहा है, इसलिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और मैं बताऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चन अभी तक के एंट्रेंस में फिर से आ गए हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। Which out of the following number would be the next number in the series. ये सीरीज का क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा ईजी है मैथ का। तो इसमें आप देख लीजिए एक तीन नौ, मतलब तीन गुना हो रहा है, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस है इक्यासी, तो एक होगा, एक का आंसर दो होगा। उसी तरीके से अगला सीरीज भी है, तो इसमें क्या हो रहा है इसे समझिए। सब में दोगुना गुना होके एक हो रहा है, मतलब कि two is to two plus one, five is to two plus one, मतलब पाँच दूना दस एक ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस एक तेईस, तेईस दूना छियालीस एक सैंतालीस, तो सैंतालीस दूना चौरानवे होता है और एक पंचानवे, तो ये इसका राइट आंसर होगा। Which of the following numbers would be the result if eight twenty eight is multiplied by twenty five, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तीन होगा राइट आंसर। चार जो है तीन से शुरू होने वाला एवं पाँच से समाप्त होने वाली पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या, ये कॉमन लॉजिक पे बेस्ड सवाल है जो मैथ में पूछे जाते हैं हर साल, तो ये बहुत इजी रहते हैं दोस्तों, इसमें घबराने वाली ज़रूरत नहीं है। तो चार का भी ऑप्शन जो है वो तीन राइट आंसर होगा। पाँच जो है which of the following number is exactly divisible by ninety nine, तो ये जो है पाँच का राइट आंसर होगा चार। ठीक है, आप निन्यानवे से विभाज्य, जब हम लोग मैथ के चैप्टर पढ़ेंगे, हम लोग रीजनिंग शुरू कर दिए हैं, मैथ कुछ ही दिनों में बस शुरू करने वाले हैं, तो आपको पता होगा नौ और ग्यारह से जो कट जाएगा वही जो है निन्यानवे से कटेगा। तो आप देख लीजिए इन सब में नौ से तो बहुत सारे कट रहे हैं, लेकिन ग्यारह से सिर्फ ये कटेगा और नौ दोनों से, तो यही इसका आंसर होगा। फिर छः नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following numbers represents thirty percent of four fifty, ये बहुत ही ईजी है यार, छः नंबर का तीन होगा। सात नंबर का देख लेते हैं, निम्नलिखित नंबरों में कौन सा प्रतिनिधित्व करेगा यदि छियानवे को चार दशमलव आठ से विभाजित किया जाता है तो परिणाम, जाहिर सी बात है इसका क्या होगा, ट्वेंटी होगा, सात का एक होगा। फिर आठ नंबर देखते हैं, ए के पास कुछ आम थे, उसने जितना खाया उसे चालीस परसेंट अधिक में बेचा, यदि उसने सत्तर आम बेचे तो उसे कुल कितने, सत्तर आम बेचे हों तो उसे कुल कितने आम खाए गए। असल में ये जो है थोड़ा सा डिस्प्यूटेड क्वेश्चन और इसे हटा लिया गया था, आपको इसलिए ये ध्यान रखना चाहिए, थोड़ा सा इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। एक तो जो है यहाँ प्राइस की बात नहीं की गई है, उसने जो खाया है उससे चालीस परसेंट ज़्यादा आम बेच दिया है, तो यही क्लैरिटी नहीं है। अगर आप इंग्लिश वाली और हिंदी वाले पढ़ेंगे तो दोनों में डिफरेंस हो जा रहा है, तो इसलिए मैंने इसको आप पे छोड़ा है। आप अगर चाहें तो प्राइस के हिसाब से सॉल्व करके आंसर देख सकते हैं, अदरवाइज ये क्वेश्चन हट गया था, इसमें इसमें मार्क्स कैलकुलेट नहीं हुए थे। अब जो है अगला, एक परीक्षा में छब्बीस प्रश्न पूछे गए, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए पाँच अंक काटे गए, जबकि सही उत्तर के लिए आठ अंक प्रदान किए गए।
तो इसका पूरा आप लोग पढ़ लीजिए, इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ, नौ का तीन होगा। इसमें क्या हुआ था कि तीन जो है तीन दस मतलब दस के सही आंसर थे तो दस अटे अस्सी हो गए और छब्बीस टोटल थे तो सोलह गलत हो गए तो सोलह और पाँच अस्सी, ठीक है, तो अस्सी सही और अस्सी गलत, अस्सी अस्सी मिलके अस्सी और प्लस और माइनस जीरो हो गया, तो यही इस स्टेटमेंट में कहा गया था। अब जो है दसवां क्वेश्चन है, पैंतीस गुना पैंतीस बराबर बारह सौ पच्चीस, तो पॉइंट में है दोनों, तो जाहिर सी बात है दो पॉइंट वाला आंसर होगा ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव। फिर जो है ग्यारह नंबर होगा, किसी संख्या को सात सौ उनासी से विभाजित किया जाता है। इस क्वेश्चन को भी आप लोग देख लीजिए, मैं इसका आंसर बता देता हूँ। ग्यारह का जो है तीन होगा। इसमें कौन सा ट्रिक यूज होता है, अगर ये जो उन्नीस इससे कट जा रहा है तो इससे तो ये कट जाएगा, तो इसको डायरेक्ट इससे भाग दे दिया जाता है, ठीक है, तो उन्नीस दूना अड़तीस, तो नौ शेष बचेगा इसमें। ये आपको पता भी होगा बहुत लोगों को ये trick. By selling hundred pencil a shopkeeper gains the selling price of twenty pencils. तो इसका जो है राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा दो, ठीक है, बीस बटा सौ इंटू हंड्रेड होता है। इसमें विक्रय मूल्य जो है उसको नीचे कर दिया जाता है। Vendor bought toffees for six at six rupee. इसको समझ लीजिए कि एक विक्रेता एक रुपये की छः टॉफ़ियाँ खरीदता है, बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए उसे एक रुपये में कितनी टॉफ़ियाँ बेचनी होगी। तो जाहिर सी बात है एक रुपये में छः खरीदता है तो उसे जो है एक रुपये में अगर वो पाँच बेचेगा तो उसका लाभ हो जाएगा कितना परसेंट, तो ये फाइव राइट आंसर होगा। A is twice as fast as B, इसको ए बी से दोगुना तेज है, बी सी से तीन गुना तेज है। सी द्वारा बयालीस मिनट में पूरी की गई यात्रा ए द्वारा कितने समय में पूरी की जाएगी। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को बताना है, ये आपका होमवर्क है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A car completes certain journey, car जो है आठ घंटे में कोई यात्रा पूरी करती है। यह आधी दूरी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से एवं बाकी साठ किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से पूर्ण करती है। तो यात्रा की पूर्ण लंबाई क्या है? ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, तो प्लीज़ ये दो तीन क्वेश्चन जो भी हैं इनका आंसर आप मुझे लोग कमेंट करो। देखो कमेंट करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे लगता है कि आप लोग मन से देख रहे हो। और प्लीज़ मैं एक चीज़ कहूँगा, चूँकि अब मैथ खत्म होने वाला है, तो अब आप लोग एक पेन पेपर या फिर पेन एक नोटबुक या पेन कॉपी कुछ भी लेके बैठें, ताकि जो मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताऊँगा उसे नोट करते चलें। तो आप लोग कमेंट करते हो तो मुझे अच्छा लगता है कि हाँ जो देखा है बंदे ने सही तरीके से देखा है और वो मन से तैयारी कर रहा है यार, ताकि उसका रिजल्ट होगा। मन से जो लोग नहीं पढ़ते हैं आप समझ ही रहे हो उसका रिजल्टेंट क्या होता है। अब आते हैं जी एस के क्वेश्चन यहाँ से शुरू होते हैं। पहले जो है पंद्रह ही क्वेश्चन मैथ के आते थे, अब थोड़ा सा इधर प्रोपेंसिटी मैथ का बढ़ा था। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने हाल ही में यह प्रतिपादित किया कि जनजातियों को हथियार से लैस करना असंवैधानिक है। दोस्तों या तो मैं इंग्लिश पढ़ूंगा या हिंदी पढ़ूंगा, तो प्लीज़ आप जिस भी कोर सब्जेक्ट के हों आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये जो है बहुत ही अच्छा एक केस हुआ था सलवा जुडूम, बहुत लोग नाम भी सुने होंगे, अगर नहीं सुने होंगे तो प्लीज़ इंटरनेट पर टाइप करके देखिए। सलवा जुडूम जो हुआ था इसमें क्या किया जाता था कि जितने भी ट्राइब्स होते थे उनको ट्राइब्स के खिलाफ जो माओवादी होते थे, तो कुछ ट्राइब्स को हथियार दे दिया गया, उनको ट्रेनिंग दे दी गई और सलवा जुडूम शुरू किया गया। इससे क्या होता था कि वो माओवादी के खिलाफ उन आदिवासियों का यूज किया जाता था, ठीक है, कि चूंकि वो जानते थे उनकी भाषा, उनके टैक्टिक्स, किस तरीके से वो लोग लड़ते हैं, बहुत तरीके से रेशियल उनमें समानता थी, इसलिए ये सलवा जुडूम शुरू किया गया था। तो इस पर बहुत बहस शुरू हुई देश में और सुप्रीम कोर्ट में भी पी I L गया। तो यही पूछा जा रहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीम कोर्ट ने इसे करार दिया था, टू थाउजेंड इलेवन समथिंग की बात है। और ये जो है इसका राइट आंसर होगा Nandini Sundar versus state, Chhattisgarh state के बीच में ये हुआ था, ठीक है, नंदिनी सुंदर। तो आप इसको ज़रूर याद रखिएगा, ये ज़रूर आएगा फिर से अगर आया तो। और सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट से बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं, तो अगर आप लोग वीडियो चाहिए वर्डिक्ट वाला तो मैं तो बनाऊंगा ही अभी रिसेंट के, और पूरा एक कंपाइलेशन चाहिए पी डी एफ के साथ, तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दो, कमेंट करते चलो। और चलो दोस्तों इस वीडियो को जल्दी से जल्दी आप लोग लाइक कर दो, लाइक बहुत कम करते हो आप लोग, लाइक में कंजूसी नहीं, लाइक में पैसे तो लगते नहीं है। The e court project was launched in, e court project कब आया था? ये जो है सत्रह का चार दो हज़ार सात में ई कोर्ट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था, ठीक है। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, under the Indian constitution there is no provision to give immunity from criminal prosecution to the. इसमें जो है क्वेश्चन को जरा अच्छे से समझिए, भारतीय संविधान में किसको आपराधिक अभियोजन से छूट के लिए प्रावधान नहीं है? तो इन तीनों को नहीं है। क्रिमिनल अभियोजन के लिए तीनों का ट्रायल होगा, परमिशन के टाइप्स अलग हैं बट ट्रायल तो तीनों का होता है। तो आपको ये बात पता होना चाहिए क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम का है, ठीक है। अब बच कौन कौन जाता है, जिसको छूट मिलती है वो कौन कौन लोग हैं, तो वो हैं गवर्नर और राष्ट्रपति, ठीक है, इन्हीं लोगों को छूट मिलती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में जेल विधि शास्त्र, बुक का नाम है प्रिजन जूरिस्प्रूडेंस, के पिता के रूप में जाना जाता है, मतलब फादर ऑफ प्रिजन जूरिस्प्रूडेंस, तो ये जाने जाते हैं दो is the right answer, justice V R Krishna Iyer, ठीक है, प्रिजन जूरिस्प्रूडेंस के फादर के रूप में जाना जाता है। और पिछले हमने जितने भी सॉल्व किए थे उसमें father of international law, father of criminal proceedings, ये सब पूछे गए हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी होते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। तो अगर आपने प्रीवियस ईयर के वीडियो जो मैंने डिटेल सॉल्यूशन दिया अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ एक एक दिन अपना एक एक घंटा टाइम इन्वेस्ट करके देख लो यार, आपकी रिवीजन वैसे भी हो जाएगी और बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं तो वो आपके काम भी आएगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Which of the following high court establish the first green bench, तो ये तो रिपीट हुआ है क्वेश्चन और मैं आपको नहीं बताऊंगा, आप लोग खुद जाके देखो, दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस दोनों में पूछा गया, तो ये कलकत्ता बेंच था, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने वो क्या है देखिए, Which of the following, एक सेकेंड यहाँ से पहले देखते हैं हम लोग। Who among the following is the author of book, अच्छा ये था, who among the following is the author of the book Justice for Common Man, ये किसकी रचना है? ठीक है, तो ये ऑप्शन एक एम सी सीतलवाड़ ने इसे लिखा था, जस्टिस फॉर कॉमन मैन, तो इसे जरूर याद रखिए। और मैं जैसा विचार कर रहा हूँ कि जितने भी ये इस तरीके के राइटर्स हैं और उन्होंने जस्टिस चीफ जस्टिस ने जो भी बुक्स लिखे हैं उसका मैं एक कंपाइलेशन बनाने की सोच रहा हूँ। तो अगर आप लोगों को चाहिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ हर एंट्रेंस में तीन से चार पूछ दिया जा रहा है, तो यार मान लो दस बीस मिनट की वीडियो हो, एक भी अगर उसमें से आ जाए तो उससे ज़्यादा बेनिफिशियल तो कोई नहीं होगा। हमारा टारगेट ये है कि कम मेहनत में ज़्यादा से ज़्यादा हाई रैंक लाएँ हमारे students. Who among the following is the author of the book Legally Speaking, आप खुद यहाँ देखो ये कितना ज़्यादा पूछा जा रहा है और हर साल एक से दो पूछा गया है। तो तेईस में जो है इसका राइट आंसर होगा एक। चौबीस देख लेते हैं, which of the following is not included within the meaning of intellectual property, बौद्धिक संपत्ति में शामिल नहीं है, तो कॉपीराइट शामिल नहीं होता है, कॉपीराइट के लिए कॉपीराइट एक्ट अलग से है। ठीक है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के बारे में क्वेश्चन है अगला, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको central vigilance commission current affairs अगर आप लोग पढ़ते होंगे तो मैं इसमें डेली रिवीजन कराता ही हूँ, और आपको पता है दस से पंद्रह मिनट के करंट अफेयर्स में हम सौ से डेढ़ सौ अलग से जी एस के फैक्ट और मैप के साथ मैथ मैप देखते हैं ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो। तो पच्चीस का राइट आंसर क्या है? ये है तीन। पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे से वैधानिक दर्जा इनको दिया गया। इप्सो फैक्टो, इसे मैं पढ़ा चुका हूँ लीगल मैगजीन में, तो ये छब्बीस का राइट आंसर क्या होगा? दो। लीगल मैगजीन का एक अलग से प्लेलिस्ट है दोस्तों, आप लोग उस आप लोगों को उसे विजिट करना चाहिए। ये सामने जो तीन डॉट आपको दिख रहा है उस तीनों डॉट पे आप लोग दबाएंगे तो लीगल मैगजीन राइट साइड में तीनों डॉट पे लीगल मैगजीन का लिस्ट और वीडियो का लिंक आ जाएगा। Medical science used for investigation in crime is known as, इसको फॉरेंसिक साइंस कहते हैं। ठीक है, फॉरेंसिक साइंस कहते हैं किसको? अपराध के अन्वेषण में उपयोग में ली जाने वाली चिकित्सीय विज्ञान। What is the meaning of chattel? Chattel का मतलब क्या होता है? ये इंग्लिश वर्ड है, इसे मैं पढ़ा भी चुका हूँ, English for B H U entrance जो मैं पढ़ाता हूँ, डेली वर्ड डालता हूँ, उसमें जो है मूवेबल प्रॉपर्टी को चैटल कहते हैं। ठीक है, इस तरीके के इंग्लिश वर्ड जरूर पूछे जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, which of the following state has set up administrative tribunal for the first time in India. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जरूर आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल जो है वो है आंध्र प्रदेश ने सबसे पहले सेट किया था, तो आंध्र प्रदेश याद रखिएगा। ठीक है, अब आते हैं ten men can finish a work in eight days, how many men will be. अब देखिए दस आदमी एक काम को आठ दिन में पूरा करते हैं, उसी कार्य को आधे दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमियों की आवश्यकता होगी? तो यार दस दिन आठ दिन में तो एक काम एक ही दिन में वो काम खत्म करना होगा तो अस्सी लोग चाहिए, और आधे ही दिन में खत्म करना होता है एक सौ साठ लोग चाहिए। चार राइट आंसर होगा। Who among the following was the first woman barrister in India? इस तरीके के भी सवाल भी बहुत रिपीट हो रहा है, please kindly mention to that, otherwise you will get failure not option. ठीक है, इकतीस का एक।
कॉर्नेलिया सोराबजी, ये पारसी महिला थी और इन्होंने सबसे पहला ये विमेन बैरिस्टर थी। बत्तीस नंबर जो है the word collegium was first used by, thirty two का होता है टू, जस्टिस सुब्बा राव, इन्होंने ही सबसे पहले कॉलेजियम वर्ड को यूज़ किया था। कॉलेजियम उस समय बहुत न्यूज़ में चल रहा था, आपको पता ही है। निन्यानवे अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था वो कॉलेजियम से रिलेटेड था। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जितने भी अमेंडमेंट हुए हैं रिसेंट के, सब पे एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो है पॉलिटी के, जब आप प्लेलिस्ट में जाएंगे polity for B H U entrance, उसमें आपको मिल जाएगा। और आर्टिकल से भी इतने सारे सवाल पूछे गए, हम लोग इसमें भी देखेंगे। तो पॉलिटी के जितने भी वीडियो हैं सब एकदम एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट हैं। चलिए, who is the author of the book theory of justice, फिर से एक सवाल बुक पे, तो तैंतीस का एक जॉन रॉल्स का ये बुक है, ठीक है। Who among the following was the first जज belonging to the schedule caste elevated to the Supreme Court of India, ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, ये थे के जी बालाकृष्णन, ठीक है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। अगला जो है thirty five, juvenile justice act two thousand came into force with effect from. दोस्तों ये जो है पुराना था जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, असल में ये दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन पेपर है, तो दो हज़ार पंद्रह में फिर से जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जो है इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई, तो उसके बाद ये कानून बन गया। तो अब आपको ये डेट याद रखना है, ठीक है। चलिए, इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि डिटेल एनालिसिस मैं देता हूँ। What relationship a doctor has with patient, मतलब डॉक्टर और पेशेंट के बीच में कौन सा रिलेशनशिप होता है, तो चार है, वैश्यवासिक या फिड्यूशियरी। ऑसिफिकेशन टेस्ट किसके लिए होता है, तो एज के लिए होता है, सैंतीस का एक। अड़तीस जो है पेनल्टी फॉर ए पर्सन, एक व्यक्ति जो न्यायालयों में और अन्य प्राधिकारियों के समक्ष अवैधानिक रूप से प्रैक्टिस करता है उसकी सज़ा कितनी होगी, तो छः महीने की सज़ा होती है। और अगला जो है यूबी जूस ईबी रिवेडियम, देखिए उस समय तो ये तीन से चार ही पूछे गए हैं, लेकिन अब इसकी संख्या बढ़ गई है। इसे भी मैं पढ़ा चुका हूँ अपने लीगल मैगजीन के जो ग्यारह बारह सेक्शन है, जो वीडियो है बहुत ही ईजी है। बारह सेक्शन मतलब कि समझ लीजिए कि दो घंटे में आपका टोटल रिवीजन हो जाएगा और इसी से सवाल आएंगे। इसका राइट आंसर होगा उनचालीस का तीन। चालीस देखते हैं, the act unlawfully entering into another property is called trespass कहते हैं, चालीस का अतिचार। इकतालीस the National Law School of India Act nineteen eighty six was passed by, तो ये जरूर याद रखिएगा, ये भी रिपीट क्वेश्चन है, ये गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के द्वारा पास किया गया था। Electronic signature is introduced by, forty two number का राइट आंसर क्या होगा, ये होगा चार, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट दो हज़ार आठ। और जो मतलब पब्लिक प्लेस पे धूम्रपान करने वाला एक्ट भी कब पास हुआ था, तो दो हज़ार आठ में। ये सब एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। The concept of public interest litigation is originated in U S, तैंतालीस का दो। निम्न में से किस उच्च न्यायालय की अस्थायी खंडपीठ पणजी में है, तो मुंबई, चौवालीस का एक। Retirement age of chief information commissioner, तो ये जो है पैंसठ ईयर्स है। इसी तरीके से हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, जितने भी कमीशन है सब पे वीडियो बना हुआ है अटॉर्नी जनरल पे, जिससे सवाल आए हुए हैं पिछले साल में। और सी आई सी और सी वी सी पे जल्द ही हम लोग वीडियो लाने वाले हैं, don't worry.
Code of criminal procedure nineteen seventy three, forty six का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, ये होगा दो, एक अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर से लागू हुआ। भारत के संविधान में से संविधान में के निम्न में से किस अनुच्छेद में शब्द मैजिस्ट्रेट का उपयोग किया गया है? तो अगर आप लोगों ने फंडामेंटल राइट्स मेरा पढ़ा होगा या फिर आपने कहीं से भी पढ़ा होगा तो उसमें जो है आर्टिकल बाईस में ये कहा गया है protection in the case of arrest and detention. उसमें जो है किसी व्यक्ति को अगर एक लिमिटेड टाइम जैसे कि तीन महीने से ज़्यादा टाइम तक डिटेन करना हो तो उसमें मैजिस्ट्रेट से परमिशन लेना पड़ता है, अदरवाइज आपको चौबीस घंटे के अंदर उसको कोर्ट में प्रस्तुत करना होता है, ठीक है, एक्सक्लूडिंग ट्रैवल टाइम। आपने फंडामेंटल राइट की वीडियो देखी होगी तो आपको पता भी होगा, फंडामेंटल राइट की बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्चुअल वीडियो हमारे पॉलिटी के प्लेलिस्ट में है। In kidnapping the consent of minor, अब देखिए यहाँ क्या होता है, अपहरण में अवयस्क की सहमति, चूंकि वो अवयस्क है तो उसका गार्जियन कोई और होता है, तो उसकी सहमति जो है वो एकदम बेफिजूल होती है, मतलब पूर्ण रूप से अतात्विक, होली इमेटेरियल, उसकी कोई महत्व इंपॉर्टेंस नहीं रहती है, ठीक है। Offence of theft is related to, मैं बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, आप लोग सिंपल समझिए, कॉमन सेंस की ये सब चीज़ें हैं, ये कोई लॉ का नहीं पूछा के पूछ दिया है। Offence of theft is related to, देखिए चोरी जो होता है वो मूवेबल प्रॉपर्टी का होता है, अगर हिंदी में मैं बोलूँ तो जो चल संपत्ति होता है उसी का चोरी माना जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला जो वर्ड है होमिसाइड। होमिसाइड लिटरली मीन्स, इसकी क्या मीनिंग होती है? फिफ्टी, फिफ्टी का राइट आंसर होगा फोर, एक मानव द्वारा दूसरे मानव को मारना। फिफ्टी वन क्वेश्चन देखिए, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ए प्रपोजल when accepted, जब प्रपोजल कोई भी एक्सेप्ट हो जाता है तो उसका मीनिंग क्या होता है? तो फिफ्टी वन राइट आंसर सोचिए क्या होगा, तीन, वो हो जाएगा प्रॉमिस। चलिए अब आते हैं एन एग्जीक्यूटेड कंसिडरेशन is, तो और हिंदी में देख लेते हैं, बावन का एक निष्पादित प्रतिफल जो है, बावन का राइट आंसर होगा एक, आपसी आदान प्रदान से वचन का वचन का कृत्य, जो भी हिंदी में है। When an offer is address to the public at large, offer is called, तो तिरपन का राइट आंसर क्या होगा? जनरल ऑफर, तिरपन का तीन, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। Indian Contract Act was enacted in year, तो फिफ्टी फोर का राइट आंसर होगा three, eighteen seventy two. Indian Contract Act eighteen seventy two में जो है कौन से गवर्नर जनरल थे, तो ये जरूर आपको याद होना चाहिए, अगर आपको याद है तो कमेंट करके बताएं, अदरवाइज मैं इस पर वीडियो तो बनाऊंगा ही। Which of the following offence does not affect the human body, तो आप ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें जितने भी ऑफेंस हैं वो ह्यूमन बॉडी को कहीं ना कहीं से अफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहला कल्पेबल होमिसाइड होता है, मर्डर में भी होगा, असॉल्ट होगा, लेकिन सेडिशन में ह्यूमन बॉडी जरूरी नहीं है कि अफेक्ट हो। पचपन का चार, राजद्रोह जिसे कहते हैं, आप देख लीजिए यहाँ देशद्रोह दरअसल।
और छप्पन, after independence the Supreme Court of India came into existence. आपको पता ही है, मैं कई बार बता ही चुका हूँ, अपने करंट अफेयर्स में भी डेली रिवीजन कराता हूँ ये सब फैक्ट्स हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी के। अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ पचास को जो है सुप्रीम कोर्ट की फिर से स्थापना हुई थी दिल्ली में, ठीक है, constitutionally. Which one of the following is not a part of alternative dispute resolution, ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के कितने नेक्स्ट ईयर में पूछे गए हैं, इसीलिए मैं कहता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन पेपर है सबको जरूर अच्छे से देखें, सॉल्व करें। मैं इसकी पीडीएफ अपने टेलीग्राम या व्हाट्सएप दोनों में शेयर कर दूंगा, इसकी पीडीएफ और लिंक दोनों। Question of intention and knowledge are, तो हाँ पहले संतावन का राइट आंसर देख लें, मेडिएशन होगा, संतावन का चार होगा, ठीक है। Next question is question of intention and knowledge are, तो इसमें जो है ऑल ऑफ the above होगा, आशय और जानकारी का प्रश्न है, उपरोक्त सभी चार। उनसठ जो है फिफ्टी नाइन देखते हैं, चूँकि आपके एग्जाम आ रहे हैं तो प्लीज़ ध्यान से देखिए। प्रिजम्पशन ऑफ लॉ, इसे हिंदी में आके देख लेते हैं। विधि की उपधारणा जिस साक्ष्य द्वारा पार पाया जा सके कहलाती है, तो इसमें इसका राइट आंसर बताइए कौन होगा, ये दो होगा, खंडनीय उपधारणा। अब देखते हैं dishonour of cheque was made a criminal offence in the year, ये जो है फिर से एक एक्ट लॉन्च किया गया गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, लेकिन मेन इसका एक्ट जो है एटी एटी वन में है, तो ये आपको सर्च करना है, ये आपका होमवर्क है, क्योंकि इधर से भी एक होमवर्क होना चाहिए। आप लोग प्लीज़ कह रहा हूँ, इसका मैं पीडीएफ दे ही दे रहा हूँ, आप लोग क्वेश्चन नंबर साठ नोट कर लीजिए। ये आपको कमेंट करना है कि क्रिमिनल ऑफेंस आज़ाद भारत में कभी से फिर से बनाया गया। वैसे एटी एटी वन में तो ये लॉ आया ही था अठारह सौ इक्यासी में। इकसठ नंबर, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन is, ये मैं बता चुका हूँ, बहुत बेस्ट तरीके से मैंने पढ़ाया था, पॉलिटी के प्लेलिस्ट में आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी। संघात्मक समदृश्य, क्वासी जुड़ी क्वासी फेडरल, मतलब आधा यूनिटरी आधा फेडरल, क्वासी का मतलब आप हाफ से ले सकते हो। सिक्सटी वन का थ्री। सिक्सटी टू, भारतीय संविधान का कौन सा भाग उसके निर्माताओं के मस्तिष्क एवं विचारों को परिलक्षित करता है, तो यह है प्रस्तावना। ये भी मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ा चुका हूँ। अब आते हैं the ideal of liberty, equality and fraternity in the preamble is inspired by, तो ये आपको तो ये पता भी होगा ये किसके द्वारा है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन के द्वारा है। सब चीज़ पढ़ा दिया गया। Find the odd one out, इसमें ऑड वन आउट क्या है, तो देखिए right to equality, cultural and educational right, ये जो है आर्टिकल चौदह है, ये आर्टिकल अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन तेईस चौबीस है, और ये जो है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट कौन सा है, उनतीस तीस। लेकिन राइट टू प्रॉपर्टी जो है इसको चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा अलग कर दिया गया फंडामेंटल राइट से। The fundamental rights are available against the, ये किसके, आपने फंडामेंटल राइट इसीलिए कह रहा हूँ ना कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी रहेगी तभी एंट्रेंस निकलेगा।
तो ये जो है अगेंस्ट the state के खिलाफ होता है, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। मूल अधिकार स्टेट के कोई भी एक्शन होगा उसके खिलाफ अवेलेबल होता है। Right relating to freedom of religion, बताइए, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ और इसको याद करने का ट्रिक भी मैंने अपने आर्टिकल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी TRICKS बताए थे, और कहाँ बताया था आपको, तो फ्रीडम ये जो राइट्स के फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर हैं उसमें भी बताए थे हमने। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देख लीजिए क्या है और इसका आंसर जो है आपको मैं बताता हूँ। पहले अब अब आप लोग एक बार आराम से पढ़ लीजिए। According to seventy four two of the constitution, तो ये इसका राइट आंसर होगा, it shall not be inquired into any court. जो सुझाव दिए जाते हैं उसको कहीं भी नहीं क्वेश्चन की क्वेश्चनेबल नहीं होता है वो। Which article of Indian constitution deals with constitution of parliament, ये मैंने अभी रिसेंट में ही पढ़ा है दोस्तों, रिसेंट कहीं पॉलिटी वीडियो में, यहाँ पे जो तीन डॉट आपको दिख रहे होंगे उस पर दबाओगे तो मैं उसका लिंक दे दूंगा। पार्लियामेंट में मैंने बताया था कि उनहत्तर से एक सौ बाईस तक जो है आर्टिकल पूछेगा, और देखिए डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ दिया गया है, तो इससे बेहतरीन तैयारी और कुछ नहीं हो सकती। The speaker vote in Lok Sabha, speaker का वोट जो होता है वो लास्ट में जब देखता है कि दोनों साइड से बराबर हो गया मामला, तब स्पीकर अपना वोट कहता है, वोटिंग करता है, ठीक है। तो पार्लियामेंट में ये तो हम लोग पढ़ेंगे, उसे कास्टिंग वोट कहते हैं। स्पेशली पार्लियामेंट में जितने भी वर्ड हैं वो सबसे बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं। Next question, the law making power of legislature is subjected to, तो ये किसके सब्जेक्ट होते हैं? मूल अधिकार के। कोई भी लॉ ऐसा नहीं बना सकते हैं जो मूल अधिकार के खिलाफ हो, ठीक है। तो आर्टिकल थर्टी टू यही कहता है, थर्टी टू में वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को पावर होता है। Which of the following is a court of record, तो ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड होते हैं, इक्यासी का चार। अब जो है बिरासी बहुत ईजी क्वेश्चन है, नौवीं अनुसूची में इसके संविधान में शामिल करते समय कितने आइटम थे? अब ये नौवीं अनुसूची को नाइन्थ शेड्यूल की बात की जा रही है, तो नाइन्थ शेड्यूल में जब संविधान लागू हुआ उस समय कितने अनुसूची थे? ये दरअसल क्वेश्चन हट गया होगा क्योंकि इसमें जो है तेरह आइटम थे, बट ये पता नहीं बारह कैसे दिया हुआ है। तो चलिए इसको, ऐसे क्वेश्चन कई सारे आते हैं, तीन चार हट ही जाते हैं हर साल। Right to fly national flag, तो ये भी थोड़ा सा डिस्प्यूटेड, लेकिन अगर इसको आप लोग ध्यान से सोचोगे, झंडा फहराना जो है हमारा एक तरीके से मौलिक कर्तव्य भी है और मौलिक अधिकार भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट इसमें क्या होगा, सबसे ज़्यादा जो सही है वो है फंडामेंटल ड्यूटी, ये फंडामेंटल ड्यूटी में आएगा, ठीक है। तो इसलिए दोनों में आपको एक रेशनल थॉट आपका होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपने देखा होगा, ये सीधे जो है यहाँ से क्वेश्चन ये ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड मैंने किया था, तो उनहत्तर के बाद सीधे एट्टी एटी वन शुरू हो गया था, तो उनहत्तर के बाद सत्तर अब यहाँ से आएगा। The minimum maximum strength of Rajya Sabha, Rajya Sabha की अधिकतम सीटें कितनी हैं? दो सौ पचास। ये मैं पार्लियामेंट के वीडियो में बता चुका हूँ, इसलिए पार्लियामेंट पढ़ना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। In the state with bicameral legislature the upper house is known as, upper house को क्या कहते हैं? अपर हाउस राज्यसभा, जैसे राज्यसभा होता है उसे अपर हाउस कहते हैं, उसी तरीके से विधान परिषद को अपर हाउस कहते हैं। Which schedule of Indian constitution deals with panchayat, तो आपको पंचायत का पता ही है, ग्यारह बारह पंचायत है ग्यारह और बारह है नगर पालिका। The annual report of U S C U P S C U P S C जो है अपना एनुअल रिपोर्ट प्रेसिडेंट को देती है, ये भी मैं पढ़ा चुका हूँ। How many language are included in eighth schedule of Indian constitution, तो ये बाईस आपको पहले से भी पता है। तो चलिए, is the supreme court, सब कुछ पढ़ा दिया गया, अच्छी बात यह है। चौरासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, is the Supreme Court bound by its own decision? No. देखिए इस क्वेश्चन को समझिए, सुप्रीम कोर्ट अपने ही डिसीजन से बाउंड नहीं होता है। सुप्रीम कोर्ट कुछ दिन पहले सबरीमाला केस में उन्होंने डिसीजन दिया था कि हाँ ठीक है, वो जो आ, मतलब वीमेन को नहीं एंट्री दिया जा रहा था वो सही है, लेकिन फिर बाद में उसे उलट दिया खुद ही उन्होंने, तो अपने डिसीजन से वो बाध्य नहीं होते हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है और हमारा संविधान जो है, एक कहावत कही जाती है कि our constitution is a living document. Living मतलब जो जिंदा है, जिसमें परिवर्तन हमेशा होता रहेगा, उसी को ही लिविंग कहते हैं। अदरवाइज जो मर गया उसमें तो कोई परिवर्तन होगा ही नहीं, ठीक है। अब proclamation of national emergency automatically suspends. National emergency जो है वो सस्पेंड कब होता है? आ, मतलब proclamation of national automatically suspend किस चीज़ को सस्पेंड करता है? तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। फंडामेंटल राइट अगर आपने पढ़ा होगा तो मैंने बताया था कि उन्नीस, बीस और इक्कीस आर्टिकल को छोड़ के सब कुछ सस्पेंड हो जाता है। तो सबसे पहले जो है, अगर जैसे ही इमरजेंसी लागू होगा तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडीज जो है वो सस्पेंड कर दिया जाता है, ठीक है। तो तीन right answer. Eighty six deficiency of deficiency of protein, protein की कमी से क्वाशियोरकर होता है, छियासी का एक राइट आंसर होगा। अब देखिए भारतीय सेवाएं किस अनुच्छेद में आती हैं? तो तीन सौ बारह आर्टिकल में आती हैं। भारतीय सेवाएं कहाँ आती हैं? तीन सौ बारह आर्टिकल में। What is the duration of zero hour in Lok Sabha? बहुत ही ये एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा भी था कि सर जीरो आवर का ये टाइम क्या होता है। तो देखिए क्वेश्चन our जैसे ही खत्म होता है और उसके बाद का जो पीरियड होता है उसके बीच में जो आधा घंटा होता है ना, उसी ही जीरो our कहते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। Who among the following coined the word Gram Swaraj? तो ग्राम स्वराज वर्ड दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, सतहत्तर का तीन। Women reservation bill was introduced in the parliament, तो ये दो हज़ार आठ में रिजर्वेशन बिल आया था, लेकिन अभी तक ये पास नहीं हो पाया है, तो ये बहुत बड़ी दुर्भाग्य है एक तरीके से।
Privy purse was abolished by which, ये इंदिरा गांधी सरकार ने किया था। प्रीवी पर्स जो होता था उसको ख़त्म कर दिया, तो ये छब्बीसवां अमेंडमेंट, इसे जरूर याद रखिएगा, इससे सवाल आए हुए हैं और ये फिर से रिपीटेड सवाल है। तो छब्बीसवां अमेंडमेंट, चूँकि ये इधर उधर क्वेश्चन दिया हुआ है इसलिए आपको ऐसा दिख रहा होगा, ठीक है। अगला जो है सत्तासी, फिर उधर से अब छियासी तक उधर हुआ था तो वहाँ से यहाँ वेट ऑफ the body, शरीर का वजन सबसे के बारे में है, इक्वेटर पर सबसे कम होता है, इक्वेटर पर सबसे ज़्यादा होता है, तो इक्वेटर पर सबसे कम होता है, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। डीएनए रेफर्स टू, ये बायोलॉजी का सवाल है, आपको पता ही है कि जनरल साइंस की जो हम लोग सीरीज चला रहे हैं, जनरल साइंस पर B H U entrance, आप लोग जब प्लेलिस्ट में जाओगे तो जितने भी प्लेलिस्ट हैं, हिस्ट्री के हो, ज्योग्राफी के हो, जनरल साइंस के हो, पॉलिटी के हो, सब एग्जाम ओरिएंटेड हैं और उसमें एक भी फालतू चैप्टर नहीं पढ़ाया जा रहा है। सारे चैप्टर जो एग्जाम में आए हुए हैं तो प्लीज़ उसे पढ़ें, उसका नोट्स बनाएं, क्योंकि अब बहुत कम टाइम बचा है। इतने टाइम में अगर वो फ्री में मैं दे रहा हूँ, अगर आप लोग नहीं पढ़ पाएँ तो इसमें आप अपने लिए खुद जिम्मेवार होंगे। You are the sole responsible for your whole effort and life, ठीक है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डीऑक्सियो, इसमें जो है डाईऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, एक डाईऑक्सी होता है दरअसल में, डीऑक्सी मैं कह रहा था, डाईऑक्सी अठासी का एक। नवासी देखते हैं, what is the name of instrument used for measuring blood pressure, तो ये स्फिग्मैनोमीटर होता है, ब्लड प्रेशर को स्फिग्मैनोमीटर। नब्बे देखते हैं, हार्ट बीट साठ मिनट में जो है साठ एक <laughs> एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, तो नब्बे का तीन। Once the blood clots at wound, harmful bacteria are prevented from entering by antibodies, इक्यानवे का एक। वेन्स कैरी ब्लड, वेन्स जो होते हैं या सिराएँ वो कहाँ ब्लड लाती हैं, तो वो हार्ट की तरफ लाती हैं। इम्प्योर ब्लड होता है, जो अशुद्ध ब्लड होता है उसे when heart में ले आती हैं, फिर वो शुद्ध होता है। तो जो आर्टरीज होती हैं इंग्लिश में, और हिंदी में आर्टरी को कुछ कहते हैं, मुझे अभी ध्यान नहीं है, तो धमनी कहते हैं, ठीक है। धमनी के द्वारा शुद्ध ब्लड फिर बॉडी में चला जाता है। Pisciculture is concerned with, तो ये किससे रिलेटेड है, तो ये फिश से रिलेटेड है। अगर आपको इस पर वीडियो चाहिए तो मैं जल्दी ला दूंगा, ये बहुत ईजी होता है, बहुत बार पूछा गया है ये, ठीक है। तो वर्मी कल्चर जो होता है वो सिल्क से, फ्रूट का पामी कल्चर आपको याद ही है, पोमोलॉजी भी कहते हैं। The gas cause by Bhopal disaster, Bhopal disaster में मिथाइल आइसोसाइनाइड का लीकेज हो गया था, एम आई सी, तीन राइट आंसर होगा। तो temporary tax levied to obtain revenue, temporary जो लगाया जाता है टैक्स, अस्थायी कर, उसको क्या कहते हैं? एक होता है सेस और एक होता है सरचार्ज, ठीक है। जो टेम्पररी टैक्स लगाया जाता है उसे सरचार्ज कहते हैं। अब आते हैं the Roman numerical for hundred is, तो हंड्रेड का रोमन जो है वो किसका होता है, सी को हंड्रेड कहते हैं, ठीक है। एल को फिफ्टी, एक्स को टेन और एल एक्स को एल और एक्स, तो एल हो गया फिफ्टी और एक्स मतलब दस, तो ये साठ हो गया। तो आपको ये ध्यान होना चाहिए, आपको पता भी होगा। On subtracting nine from which number its digits digits are reversed. नौ को वह संख्या कौन सी है जिसमें नौ घटाने पर उसके अंक पलट जाएंगे, तो ये चौवन है, पैंतालीस और नौ चौवन। The square of a negative number is positive होता है, नेगेटिव नंबर का कितना भी स्क्वायर कर दो वो पॉजिटिव ही होगा। Find the odd on odd, तो स्क्वायर, फुट, क्यूब और प्रिज्म, तो इसमें प्रिज्म जो है ये ऑड होगा, भिन्न जो होगा वो प्रिज्म, निन्यानवे का चार। अब देखते हैं सौ, which word is of different class, horse, sheep, tiger, elephant. तो घोड़ा, भेड़, टाइगर और हाथी। अब इसमें ये सब जो हैं तीनों, एक, तीन और चार, ये शाकाहारी हैं, लेकिन टाइगर मांसाहारी है, ठीक है। Who appoints the governor of Jammu and Kashmir state, तो ये भी प्रेसिडेंट के द्वारा ही किया जाता है, अपॉइंटमेंट किया जाता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, India becomes a sovereign democratic republic on, ये कब हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। कितना इंपॉर्टेंट है ये सारे बेसिक्स कॉन्स्टिट्यूशन में मैं पॉलिटी में पढ़ा चुका हूँ। Polity for Indian constitution, polity for B H U entrance, आपको ये प्लेलिस्ट का नाम याद रखना है, polity for B H U entrance. वैसे इसकी लिंक जो है polity for B H U entrance की, आप यहाँ जो साइड में तीन डॉट दिख रहा होगा कोने पे, इस तीनों डॉट पे ऐसे दबाओगे आप तो आपके सामने आ जाएगा। In a written constitution the task of interpretation goes to, ये लेजिस्लेचर, इसको समझिए पहले आप, जुडिशियरी होता है दरअसल। लिखित संविधान में अर्थानुवचन का दायित्व किस पर होता है? तो ये होता है न्यायपालिका पे। सुप्रीम कोर्ट जो है इसको इंटरप्रेट करती है कॉन्स्टिट्यूशन को। और आप इस पे जब क्लिक करोगे तो एक एल एल बी का भी प्लेलिस्ट आएगा, उसमें प्रीवियस सारे ईयर के क्वेश्चन है, तो उसको भी जरूर सॉल्व करें। Who founded Banaras Hindu University, ये क्वेश्चन आपको पता ही होना चाहिए, मदन मोहन मालवीय। और मालवीय के बारे में बहुत एक दो सवाल पूछ लिए जाते हैं। The two nation theory किसके द्वारा दिया गया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा दिया गया था। The first president of independent India doctor Rajendra Prasad. एक सौ छः का एक। ह्यूमन राइट डे दस दिसंबर को मनाया जाता है। एक सौ सात का चार। Ex parte decision makes a decision when, ex parte होता है, अब इसमें देखिए एक्स पार्टी डिसीजन तब कहा जाता है जब जज ने दोनों पक्ष को सुना ही नहीं, बिना सुने ही अपना जजमेंट दे दिया, तो विदाउट हियरिंग the opponent, विरोधी पक्षकार को सुने बिना, तो एक सौ आठ का चार होगा। एक सौ नौ, a formal instrument by which one person empowers another to represent him, इसको पावर ऑफ अटॉर्नी कहते हैं। जब हम अपने अधिकार किसी दूसरे को दे देंगे अपना पावर यूज करने के लिए तो उसको पावर ऑफ अटॉर्नी कहते हैं। What does I P O means in a security market, security market में I P O का मीन होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। ये आप लोग SEBI share share market index वगैरह जानते होंगे, इकोनॉमी की चीज़ है तो आपको पता चलेगा। Indian Law Institute was instituted in a year उन्नीस सौ छप्पन, एक सौ ग्यारह का चार।
Indian law institute उन्नीस सौ छप्पन में बना था। अगला क्वेश्चन है, in which of the following law universities government of India recently establish the fellowship in the name of professor Jagdish Bhagwati. तो ये उस समय का करंट अफेयर्स है, तो आप लोग इसको ट्राई कर सकते हो। वैसे करंट अफेयर्स उस समय का है तो ये रिपोर्ट तो होगा नहीं। Who among the following is the first director general of legal education. तो क्वेश्चन कह रहा है first director of directorate of legal education, तो ये है वी बी काउंटिन्हो। ये एक जो है वो राइट आंसर राइट आंसर है और इसको जरूर याद रखिएगा। तो जो करंट अफेयर्स आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा जरूरी है, पहले भी क्वेश्चन कई सारे आ चुके हैं। In the Nagpur session of the Congress in the year nineteen twenty, who among the following moved the main resolution on non cooperation. तो नॉन कोऑपरेशन का मेन रिजोल्यूशन, इस क्वेश्चन को समझिए, इसमें बहुत ज़्यादा हिस्ट्री छुपा हुआ है। तो ये सी आर दास ने मेन रिजोल्यूशन प्रस्तुत, दरअसल ये जब प्रपोजल आने वाला था तो सी आर दास ने ही पहले इसे अपोज किया, ठीक है, लेकिन बाद में इन्होंने खुद इस प्रपोजल को लाया और पास किया। और आपको पता ही है जब असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस ले लिया तो इन्होंने एक अलग पार्टी उन्नीस सौ तेईस में बनाई थी, स्वराज पार्टी। ब्लैक होल क्या होता है? ब्लैक होल के बारे में बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, आप लोग देख लीजिए। असल में ये very contracted star with intense gravitational pull इसमें होता है। अगर आप उसमें जाओगे तो इतनी ज़्यादा ग्रेविटी रहती है कि हर चीज़ को वो अपनी तरफ खींच लेता है। तो इसका राइट आंसर एक सौ पंद्रह का एक। Halley a comet appears once in a period of seventy six year. और जल्द ही हम लोग इस जो ये स्टार स्टार फॉर्मेशन इन सब पे एक बेहतरीन वीडियो लाने वाले हैं, तो आप लोग इस चैनल से जुड़े रहिए। और चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए और प्लेलिस्ट जो भी है उसे विजिट कर लीजिए। तो total surface area of earth is, total surface area, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है यार, इसको आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे प्लीज़। एक सौ सत्रह क्वेश्चन को भी नोट कर लें, इसका भी मुझे आंसर चाहिए। अब जो है tides in the sea have stored in them, देखिए क्वेश्चन है समुद्र में ज्वार भाटा में क्या संग्रहित होता है? काइनेटिक, ग्रेविटेशनल, उपरोक्त तीनों प्रकार की एनर्जी का सम्मिश्रण। तो gravitational, potential energy, hydraulic, kinetic, तो इसमें सबसे ज़्यादा सही काइनेटिक है, बट इसका राइट आंसर जो है चार भी हो सकता है, तीनों भी हो सकता है। तो आप लोग ये देख लोगे अपने हिसाब से, लेकिन मुझे जो है काइनेटिक सबसे सही लग रहा है। Which one of the following is represent in the largest amount in terms of percent by mass in earth crust. तो ये जो है आपको क्या इसमें मिलेगा, देखिए पृथ्वी के गर्भ में प्रतिशत के हिसाब से मास में सबसे ज़्यादा तादाद में कौन सा होता है, तो इसका मैंने ट्रिक याद किया था आयुष्मा, मतलब आयरन फिर ऑक्सीजन, तो दूसरे यहाँ आयरन तो है नहीं तो ऑक्सीजन होगा, फिर सिलिकॉन होता है।
अयोशिमा निशु कालू, दरअसल वो ट्रिक था। Which of the which one of the following is not the effect of revolution of the earth. Revolution जब होता है तो क्या अफेक्ट नहीं होता है? देखिए पृथ्वी के घूमने के कारण क्या प्रभावित नहीं होता है? मौसम का बदलना होता है, दिन और रात की लंबाई भी होती है, लैटिट्यूड्स का निर्धारण, यही राइट आंसर होगा। मतलब नहीं होता है तो लैटिट्यूड्स का निर्धारण, इससे कोई लेना देना नहीं है। हवा की दिशा और समुद्री करंट में बदलाव भी होता है। इंडिया लॉ डे कब मनाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो बताइए लॉ डे कब मनाया जाता है? तो छब्बीस नवंबर को। एक सौ इक्कीस का चार, एक सौ बाईस का who was the first man to go into the space, वाह वैलेंटीना तेरेश्कोवा, व्लादिमीर टीटो बता सकते हैं, मेजर यूरी गागरिन। तो इसमें जो है राइट आंसर, आप लोग दो जगह कंफ्यूज हो रहे होंगे, तो चांद पे सबसे पहला कौन गया था? तो मेजर यूरी गागरिन गया था, लेकिन स्पेस में वेलेंटीना टेरेस्कोवा। तो दोनों में से मुझे आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताओ कि स्पेस में सबसे पहला कौन गया था। वैसे ये चैप्टर जब हम लोग तुरंत पढ़ेंगे तो उसमें मैं सब कुछ बताऊंगा, don't worry. In which city first law university in India has been established? तो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। First law university in India has been established in, तो सोच के बताइए, बैंगलोर में ये पहला लॉ यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश किया गया था। ठीक है, क्लैट के थ्रू इसका एग्जाम भी होता है, आपको पता ही है। The largest revenue source in India is, तो ये उस समय का करंट अफेयर्स है यार, ये जो है इनकम टैक्स से उस समय बहुत ज़्यादा आता था, आज भी हालांकि इनकम टैक्स है, दूसरे नंबर पे जी एस टी है, तो इनकम टैक्स ही सबसे ज़्यादा होता है, आपको याद रखना चाहिए। Name of the first talkie film in India, तो ये कौन सी थी? ये थी राजा हरिश्चंद्र, उन्नीस सौ तेरह में बनी थी, जो सबसे जिसमें आवाज़ था। Which of the following book is authored by Vishnu Sharma, तो पंचतंत्र जो है वो विष्णु शर्मा के द्वारा लिखा गया है। हमारे हिस्ट्री के सेक्शन में जब आप जाओगे तो उसमें मैंने बुक्स एंड ऑथर की एक लिस्ट दी है, उसी बुक से सारे बी एच यू में एंट्रेंस में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना चाहिए। हार्ट बीट इन फीवर, तो heart beat in fever becomes, बुखार में हृदय की गति कम हो जाती है कि बढ़ जाती है? तो ये जो है बढ़ जाती है। अब जो है नेक्स्ट है लाफिंग गैस क्या होता है? एक सौ अट्ठाईस, तो ये नाइट्रस ऑक्साइड होता है, एन ओ टू, एक सौ अट्ठाईस का दो। डायनासोर क्या था? तो ये रेप्टाइल था, एक सौ उनतीस का तीन। एक सौ तीस the unit of electric current is, तो unit of electric current is, बताइए बताइए, इसका राइट आंसर होगा एम्पियर। तो ये तो यार इजी क्वेश्चन है, इस ऐसे हम लोग general science for B H U entrance वाले प्लेलिस्ट में सब मिल जाएगा आपको। अब जो है इंग्लिश का सेक्शन आएगा, फिर हिंदी का सेक्शन आएगा। तो नियरेस्ट मीनिंग मतलब सिनोनिम, आपको पता ही है कि हमारे इस चैनल पे जो है एंटोसाइनो का सत्रह क्लास बीत चुका है और उसमें one word substitution, idiom phrase सब कुछ मैं पढ़ाता हूँ। दस से पंद्रह मिनट की वो क्लास होती है, लेकिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसमें से कई सारे सवाल पूछे गए हैं। अब देखिए इसमें से कितने सवाल है, कितने सारे सवाल पूछे गए हैं हमारे उस सेक्शन से। एग्जैगरेट मतलब होता है किसी भी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के कहना है, तो ओवर स्टेट सिनोनिम होगा। लैंग्वेज मतलब क्या होता है, गुस्सा छिड़कना, to gain valiantly, to become dis dispirited, to elevate, to become strong. तो लैंग्वेज का मतलब होगा चार। रैपर्ट, रैपर्ट बिल्डिंग होता है तालमेल जो बैठाया जाता है, तो उसके लिए रैपर्ट वर्ड यूज किया कहा गया। रैपर्ट जो होता है कोऑपरेशन, हारमोनियस रिलेशन, तो इसका सबसे सही एंटोनिम क्या होगा, हारमोनियस रिलेशन। एक सौ तैंतीस का तीन। रिबेट मतलब क्या होता है, डिस्काउंट होता है, तो एक सौ चौंतीस का चार होगा। मर्सिनरी, देखिए मर्सिनरी का जो यहाँ पूछ रहा है अपोजिट मीनिंग, तो क्रूवेल, वांटॉन, जेनरस, तो एक सौ पैंतीस का एक होगा। अभोर मतलब होता है घृणा, तो घृणा का उल्टा होता है प्यार, एक सौ छत्तीस का एक। तो ये जितने भी वर्ड मैं बता रहा हूँ ये सबको मैं पढ़ा चुका हूँ, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखिए। साथ ही साथ आगे बढ़ते हैं हम लोग। फॉली, फॉली जो होता है, फॉली का मतलब होता है गलती, मूर्खता, तो एक सौ सैंतीस का अपोजिट क्या होगा, विजडम, बुद्धिमानी, ठीक है। हाइटेन का मतलब होता है ऊंचाई बढ़ा देना, इंक्रीज करना, तो अब इसका उल्टा क्या होगा, डिक्रीज करना होगा भैया, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो एक सौ अड़तीस का दो। एक सौ उनचालीस देखते हैं, never enter dash my house again, never enter into my house again, in my house again, तो क्या होगा, इनटू my house again. एक सौ उनचालीस का दो। Divide twelve mangoes among three boys, ठीक है, चालीस का, एक सौ चालीस का तीन। एक सौ इकतालीस का she comes from a noble family, she comes of a noble family क्या होगा, फ्रॉम अ नोबल फैमिली। एक सौ इकतालीस का दो। Professor Kumar will take over on upon, take upon as a new principal, take over as a new principal, take up as a, take on, तो क्या होगा यहाँ पे, टेक ओवर, नहीं नहीं इसमें टेक ऑन होगा दरअसल, ठीक है, किसी पद को जब लिया जाता है तो टेक ऑन यूज होता है। Unless he left this office I will not say anything, तो ये क्या होगा इसका, अनलेस ही, इसका राइट आंसर इकतालीस का दो। There is nothing, यार इसको आप लोग तो समझ, नथिंग मोर मिजरेबल होगा। अब आते हैं एक सौ पैंतालीस, and overdose of chloroform is dash to, तो टू फाटल होगा, ठीक है, too fatal to a plant as to a man, ठीक है, टू फाटल। एक सौ पैंतालीस का टू। जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, और हम लोग हिंदी का भी सोल्यूशन देखने वाले हैं, जितने भी प्लेलिस्ट हैं उसको जरूर विजिट करिएगा, ऊपर के थ्री डॉट्स को दबा के। My friend feels as though nothing happened to him, एक सौ छियालीस का दो। अब देखिए, identify the part have an error, the enmity between the groups had reached the level where reconciliation has become impossible. तो जब यहाँ हैड पहले लग चुका है तो हैज़ नहीं होगा, तो एक सौ सैंतालीस का चार होगा। It is it beings rainy day, it being rainy day most of the people out on the street were carrying umbrella. तो ये आपके लिए इंग्लिश का क्वेश्चन है, तीन question. By the skin of one's teeth, ये एक सौ अड़तालीस आपको बताना है। By the skin of one's teeth मतलब बाल बाल बचना, ठीक है, नैरोली इसका मीनिंग होता है। तो इडियम एंड फ्रेज मैं पढ़ाता हूँ और पहले के ये क्वेश्चन है इसलिए इसमें कम पूछा गया, नहीं तो अभी तो तीन तीन चार चार पूछे गए हैं, तो इसलिए अभी का आपको वीडियो देखना चाहिए। Hobson's choice, excellent choice, horse choice rejection. तो हॉब्सन चॉइस मतलब होता है एक्सीलेंस चॉइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड, ये हॉब्सन चॉइस को थोड़ा रिपीट करके देख लें एक सेकेंड, इसका रियल मीनिंग क्या होगा। तो इसका रियल मीनिंग जो है मैंने गलत बता दिया था, सॉरी, ये होगा नो चॉइस एट ऑल, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मिस हो गया था मेरे माइंड से। अब जो है हिंदी का है, तो मैं सबका आंसर बता देता हूँ। इनमें से किस भाषा की लिपि देवनागरी नहीं है? तो हिंदी की तो है, मराठी, गुजराती, नेपाली, तो ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, लेकिन फिर भी Gujarati is the right answer. आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं की लिपियों का विकास किस मूल लिपि से हुआ है? तो ब्राह्मी, देवनागरी, खरोष्ठी, कैथी, तो ये ब्राह्मी है, एक सौ बावन का तीन। एक सेकेंड, फिर जो है हम लोग अगला देख लेते हैं। एक सौ तिरपन का आर्टिकल एक सौ तीन सौ पैंतालीस में केंद्र सरकार को राज्य भाषा का विकास कार्य सौंपा गया है। देवनागरी लिपि के सुधार के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने उन्नीस सौ सैंतालीस में किसकी अध्यक्षता में समिति गठित की थी? तो ये आप लोगों को ज़रूर बताना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो भी हिंदी वाले हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जिन शब्दों का लिंग, वचन, कारक, पुरुष आदि के अनुसार रूप परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तो एक सौ पचपन का राइट आंसर क्या होगा? बालाघात। चार। क्रिया के अंत में प्रत्यय लगाकर चुने हुए शब्दों को क्या कहते हैं? कृदंत या तद्धित? क्रिया के अंत में जब लगे तो उसको तद्धित कहते हैं और कर, कर्ता के अंत में लगे तो कृदंत कहते हैं। चलिए, इनमें से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? अशुद्ध चुनना है, इसमें भी वही स्पेलिंग मिस्टेक टाइप बात है। जीजीविषा, बधिर, बहुव्रीहि, मृत्तिका। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? ये बहुत इजी है यार, इसको तो सब लोग कर सकते हैं। ये दोनों है, इसमें शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। सन्यासी एक सौ अंठावन का दो होगा। पाहुना का शुद्ध शब्द शब्द जो है वो पा पाहुन या पाघुन होगा, आप लोग देख लो। कोठी का शुद्ध तत्सम रूप क्या होगा? कोष्ठी होता है। युद्ध करने की प्रबल इच्छा को क्या कहते हैं? युयुत्सु कहते हैं, युयुत्सा, ठीक है। एक सौ इकसठ का दो। हम लोग का जो हिंदी जनरल हिंदी जो है, Hindi for B H U entrance के जब प्लेलिस्ट में जाओगे तो उसमें सारे वीडियोज पड़े हुए हैं, आप लोगों को देख लेना चाहिए। प्रचुर शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? विपुल। एक सौ बासठ का दो। प्रेम शब्द का पर्यायवाची शब्द अनुराग, ठीक है। अभिशाप का विलोम जो होगा वो होगा अभिशाप का आशीष।
जिस समय पंजाब में फुलौरी हिंदी का प्रचार में संलग्न उस समय बंगाल में यह कार्य कौन कर रहा था? तो ये जो थे अवनिंद्र। चार राइट आंसर। समकालीन हिंदी आलोचना की महत्वपूर्ण पत्रिका आलोचना किस प्रकाशन के स्वामित्व में प्रकाशित होती थी? तो ये जो है आलोचना आप लोग देख लीजिए, मेरे हिसाब से शायद ये राजकमल प्रकाशन था। रंग लाना का क्या अर्थ होता है? मतलब कि मज़ा ले आना, रंग लाना मतलब बहुत ज़्यादा दुविधासी है, कहीं रंग ला दिए तो वहाँ मज़ा ला दिए, ठीक है। हजामत करना का मतलब क्या होता है? पीटना। निर्जन में कौन सा समास है? तो ये तो समास जो चैप्टर हमने जनरल हिंदी की पढ़ा दी है उसमें उसमें ये ही उदाहरण दिया गया है, तो आप लोगों को जाके वो देखना चाहिए, Hindi for B H U entrance. और एक चीज़ और कहूँगा दोस्तों, ये जो है आपके सामने थ्री डॉट हैं, इसको ज़रूर क्लिक कीजिए और इसमें जितने भी चैप्टर्स हैं वो आपके एंट्रेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, तो उसे देखना ना भूलें। मनोहर का संधि विच्छेद क्या होगा? मनः जोड़ हर। तो इसी के साथ ये सॉल्यूशन खत्म होता है। जो भी डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक है उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए और जो भी वीडियोज़ प्लेलिस्ट हैं उसे ज़रूर देखिए। Thank you so much.